अरे बच्चा लोग, ये किसकी हार्ट बीट सुनाई थी अभी मुझे? क्या ये मेरी हार्ट बीट है क्या? हाँ, तुम लोगों को, तुम लोगों के आने से पहले मैं जब क्लास लेने आती हूँ ना, तो सच में हार्ट बीट बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाती है, क्योंकि तुम लोग मेरे को इतना ज़्यादा मिस करते हो ना। हेलो बच्चे, कैसे हो आप सब लोग? अभी अभी आपने क्या सुनी? मेरी हार्ट बीट सुनी। कैसा लगा हार्ट बीट सुन के? कभी सुना तुम लोगों ने स्टेथोस्कोप से? हम लोग बचपन में डॉक्टर डॉक्टर खेलते थे तो स्टेथोस्कोप को ऐसे लगा के हम अपनी हार्ट बीट सुनते थे, है ना। बट मैम आज हम लोग ये क्यों डिस्कस कर रहे हैं? क्योंकि आज हम लोग यही पढ़ने वाले हैं। अभी इससे पहले वाले में हम लोगों ने क्या देखा था लेक्चर में कि ब्लड वेसल्स क्या होती है और transportation क्या होता है। मगर ये ब्लड जो है वो कहाँ पे फ्लो करता है? ब्लड स्ट्रीम में। अब ये ब्लड स्ट्रीम क्या है? That is your blood vessels. तो आज हम देख ले कि क्या करने वाले हैं। इससे पहले बताओ रिवीजन कैसा चल रहा है? सब बढ़िया? खुशा मंगल हो ना तुम? कुशल मंगल। चलो जब हो कुशल मंगल तो आगे भी बढ़ते हैं। आज देखते हैं आज हम लोग क्या क्या पढ़ने वाले हैं। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं भैया transportation इन एनिमल्स कैसे होता है। transportation तो अपन बस पढ़ चुका, एक बार रिवीजन और कर लेगा, है ना। फिर उसके बाद transportation क्या पढ़ना है हमें in animals, then circulatory system क्या होता है, ह्यूमन हार्ट। जब भी हमने लब डब धक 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 करके अभी हमने क्या सुना था, मेरी हार्ट बीट सुनी थी, है ना। उसके बाद हम लोग क्या देखेंगे, एक्सक्रीशन क्या होता है और transportation plants में कैसे होता है। आज हम लोग ये चीज़ें पढ़ने वाले हैं। एक्साइटेड हो कि नहीं हो? जरा जल्दी से कमेंट्स में बता दो कि हाँ हम बहुत एक्साइटेड है। हो ना एक्साइटेड? और भाई तुसी सही हो, सब बढ़िया? चलो ठीक है, सब बढ़िया हो गया, सबके लिए सब बढ़िया है, ठीक। अब हम लोग पढ़ने वाले हैं ब्लड वेसल्स। ब्लड वेसल्स क्या होती है? अभी हम लोगों ने क्या देखा कि ब्लड क्या होता है। ब्लड क्या होता है? It is a fluid that contains all your important things, right? All important materials. कौन कौन सा material? Your nutrients, oxygen, carbon dioxide, metabolic waste, ये सब कैरी करता है, है ना। तो अब हम ब्लड वेसल्स के बारे में पढ़ लेते हैं। These are the tube like structures, blood vessels, they are the tube. <clears throat> Upon pen change करता है पहले। These are tube and pipes that carry throughout the body, ठीक है। ये थ्रू आउट द बॉडी हमारे एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर्स है जो पूरी बॉडी में फैले हुए हैं, ठीक है। This is this basically run in a network. आपने देखा होगा ये स्ट्रक्चर, देख रहे हो आप, पूरी बॉडी में आपकी क्या है, ये ब्लड वेसल्स हैं, ठीक। It runs between the heart and the rest of the body. It is basically connected by the heart and पूरी बॉडी में ये क्या है, नेटवर्क की तरह फैले हुए हैं, नेटवर्क की तरह फैले हुए हैं।
अब ब्लड वेसल्स तीन टाइप की होती हैं। आई हाय, क्या ब्लड वेसल दिख रही है सर, इसके अंदर क्या बहते हुए आरबीसीज दिख रहे हैं हमें, है ना। अब आरबीसी से याद आ रहा है, हाँ मैम हमने आरबीसीज भी पढ़ा था। क्या था रे आरबीसी? हाँ रेड ब्लड सेल थे मैम। रेड ब्लड सेल का काम क्या होता था? अरे रे रुको रुको, it contains what? That basically contains your oxygen. और एक पास एक बात बताओ, उनके पास एक पिगमेंट भी होती है, तभी तो आरबीसी रेड कलर के दिखते हैं। क्या नाम है उस पिगमेंट का? सोचो सोचो, हीमोग्लोबिन। हाँ देखा, आरबीसीज भी रिवाइज करा दिए तुम्हें। तो बेसिकली तीन टाइप की हमारे पास यहाँ पे ब्लड वेसल्स होती हैं, जिसे हम बोलते हैं आर्टरीज, कैपिलरीज और वेन्स। आर्टरीज जो होती है they are, they carry oxygenated blood. अब मैम ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड क्या है, जरा मुझे ये बताओ। ऑक्सीजनेटेड ब्लड वो ब्लड होता है जिसमें ऑक्सीजन की मात्रा ज्यादा होती है। तो ऑक्सीजनेटेड ब्लड का क्या मतलब हुआ? That they carries oxygenated blood means उन, उस ब्लड में क्या है, ऑक्सीजन की मात्रा ज्यादा है। ठीक, अब ये कैसे है, ये डीप होते हैं, है ना, क्योंकि बच्चा लोग अब हम रिवाइज करने वाले हैं, हम ये पढ़ चुके हैं, है ना, अब हम रिवीजन के उसमें, तो भाई जरा बता दो फटाफट कि ये क्या होते हैं। डीप इनसाइड द स्किन होते हैं, they are basically located deep inside the skin. इनके अंदर जो प्रेशर है वो कैसा रहता है, प्रेशर इज हाई। क्यों? क्योंकि they directly receive the blood from heart. ये हार्ट से ब्लड क्या करते हैं, रिसीव करते हैं, तो इनमें क्या होता है, ब्लड प्रेशर बहुत ज्यादा होता है, क्योंकि बहुत फोर्स से ब्लड हार्ट बेसिकली पंप करता है। ठीक है, तो pressure is high, pressure is high. समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है, जल्दी बता दो। ठीक है, वेन्स क्या है, वेन्स कैरी करती है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। कैसा ब्लड कैरी कर रही है वेन्स? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी कर रहे हैं। अब मैम ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड का मतलब क्या हुआ कि इसमें ऑक्सीजन की मात्रा बहुत कम है और सबसे ज्यादा मात्रा में क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड है। क्या है? कार्बन डाइऑक्साइड है। ये सुपरफिशियल होते हैं, सुपरफिशियल होते हैं। अभी सुपरफिशियल होते हैं। अब अगर मैं बात करूँ ये सुपरफिशियल होते हैं, इनका मतलब क्या हो गया कि ये ऊपर ही ऊपर दिखता। अब तुम अपने हाथ में देखो, तुम्हें क्या दिख रही है, बहुत सारी वेसल्स दिख रही है। अब ये जो वेसल्स हैं जो ऊपर ऊपर तुम्हारी ये दिख रही हैं, इन्हें हम क्या बोलते हैं, इन्हें वेन्स बोलते हैं, क्योंकि ये क्या है, सुपरफिशियल है। क्या है ये, सुपरफिशियली लोकेटेड है। और अच्छे से देख लेते हैं। ठीक है भाई, आर्टरीज क्या है, they carry blood from the heart to the rest part of the body. Okay, तो ये बेसिकली क्या करते हैं, हार्ट से ब्लड रिसीव करते हैं और पूरी बॉडी में क्या करते हैं, फ्लो करते हैं, ठीक है, ऑक्सीजन पहुंचाते हैं। They basically they are these lie quite deep inside our skin and can not and can not be. That means ये क्या है, डीप सिटेड होते हैं, इनके अंदर ब्लड प्रेशर भी बहुत ज़्यादा होता है। आर्टरीज हैव इलास्टिक वॉल्स। अब ये इलास्टिक वॉल्स क्या होती हैं? अब एक बात बताओ तुम, अगर एक चीज़ है, सपोज करो ये बहुत ज़्यादा, अ, हार्ड है, है ना, अब अगर मैं इसमें बीच में प्रेशर लगाऊंगी तो क्या होगा, टूट जाएगा, ठीक है, फट जाएगा, ये टूट जाएगा, है ना। मगर वही अगर मैं क्या करूं, मैं एक रबर बैंड लूं, रबर बैंड क्यों, तुम एक काम करो, एक रबड़ का, अ, कोई भी वो चीज़ ले लो, रबड़ का क्या ले सकते हो तुम, रुको बताती हूँ, सोचने दो, बैलून लो, ठीक, तुमने एक बैलून लिया, ठीक है, उसके अंदर तुम क्या करते हो, एक अमाउंट का प्रेशर से वो भरते हो, हवा भरते हो या पानी भी डालते हो, होली आने वाली है, है ना, तुम लोग अभी बनाने वाले हो, तो जैसे ही आप एक बैलून के अंदर जब आप प्रेशर डालते हो तो बैलून खिंचता है, फटता, जब तक बहुत ज़्यादा प्रेशर ना हो जाए तब तक वो फटता नहीं है, वो प्रेशर को क्या करता है, कंट्रोल करता है। Same as it is arteries है, आर्टरीज के पास ब्लड बहुत फ्लो से आता है, इसीलिए उनकी जो वॉल्स हैं वो क्या इलास्टिक हैं, ठीक है। तो एक और मुझे नया पॉइंट मिल गया, that walls are elastics, wall, walls of arteries, walls of arteries are thick, thick and elastic, ठीक है। As the blood flow as high pressure due to pumping action of the heart, due to pumping action from the heart to the arteries, no walls are present. अभी मैम वॉल्स क्या है, अभी आगे कहानी चल रही है, वॉल्स दिमाग में रखो कि वो अभी क्लियर करेंगे हम, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब जो लार्जेस्ट आर्टरी है हमारी बॉडी में, जो बेसिकली हार्ट से लेके पूरी बॉडी तक खून जो हमारा ब्लड है वो पहुंचा रही है, कौन सा ब्लड, ऑक्सीजनेटेड ब्लड पहुंचा रही है, ठीक है, उसका नाम है आयोटा। क्या नाम है उसका, aorta. It is the main artery connected to the left ventricle. अब मैम ये लेफ्ट वेंट्रिकल क्या है, अभी हम हार्ट का स्ट्रक्चर देखेंगे ना, वहां पे भी मैं बताऊंगी, ठीक। तो it carries oxygenated blood from the left ventricle to all the part of the body except lungs. Aorta सिर्फ लंग्स पे, लंग्स में क्या करता है, ब्लड नहीं पहुंचाता, वरना पूरी बॉडी में आयोटा क्या करता है, लंग्स पहुंचाता, अ, ब्लड पहुंचाता है। लंग्स कैसे पहुंचाएगा, लंग्स में मगर कौन पहुंचाता है, अभी उसकी भी कहानी देखेंगे अपन। आगे बढ़ते हैं, वेन्स।
वेन्स क्या थे? सुपरफिशियल थे, ठीक है। तो veins, these are the blood vessels that carries blood from all the part of the body back to the heart. अब इसका काम क्या है कि भाई ये क्या कर रहा है, ब्लड जो है वो हर जगह से कलेक्ट कर रहा है और हार्ट तक पहुंचा रहा है। हार्ट तक क्यों पहुंचा रहा है? ताकि क्या हो, हार्ट के पास जाए और वहां पे जाके क्या हो जाए, प्यूरिफाई हो जाए। क्या ब्लड हार्ट में जाके प्यूरिफाई होता है? नहीं, नहीं होता है। अभी हम पूरा तुम लोगों को बताएगा पाथ कि कैसे ब्लड प्यूरिफाई भी होता है। शांत रखो, बस इतना याद रखो कि वेन्स का क्या काम है, ब्लड को जितना भी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है उसे हार्ट तक पहुंचाना, पहला स्टेप है वेन का, ठीक। Now these tube like structures like blood vessels are situated just under the skin. ये जस्ट अंडर द स्किन होते हैं, मैंने तुम्हें बताया सुपरफिशियल होते हैं, and can easily be as greenish bluish tube. Greenish bluish तो तुम्हें दिखती है, ठीक है, जैसे तुम एक बार कभी ब्लड टेस्ट कराने गए होगे, ठीक है, तो तुमसे ब्लड निकलवाया होगा तो वो ग्रीन कलर की दिखती है, है ना, तो वो below the skin. These carry deoxygenated blood from the part of the body to the heart. Yes ma'am, ये हम पढ़ चुके हैं। अब जरा डिफरेंशिएट बिटवीन देख लेते हैं आर्टरीज और आर्टरीज और वेन में, ठीक है। आर्टरीज क्या है बेटा? थिक वॉल्ड है। थिक वॉल्ड क्यों है? क्योंकि वो क्या कर रहा है, बहुत ज्यादा प्रेशर झेल रहा है। किससे प्रेशर झेल रहा है? हार्ट का प्रेशर झेल रहा है, ठीक है। They are present deep under the skin. Deep under the skin क्यों प्रेजेंट है? क्योंकि उनका ब्लड प्रेशर बहुत ज्यादा है, अंडर द स्किन रहती हैं वो, मतलब बहुत डीप सीटेड होती हैं, डीप सीटेड, ठीक है। It can not be easily seen easily, ये आसानी से नहीं दिखती हैं, रेड कलर की होती हैं ये। It does not possess any walls. Walls क्या होती हैं? चलो अगर ये भी देख लेते हैं कि वॉल्स क्या होती हैं, ठीक है बच्चा लोग। देखो सपोज करो ये तुम्हारी एक वेन है, क्या है ये? वेन। अब ना वेन के पास ना कुछ एक वॉल्स लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं ऐसे। अब ये जो वॉल्स लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं इन्हें हम क्या बोलते हैं? इन्हें हम वॉल्स बोलते हैं बेटा। क्या बोलते हैं हम इन्हें? वॉल्स बोलते हैं। अब ये वॉल्स का क्या काम होता है बेटा? To prevent the back flow. अब ब्लड क्या कर रहा है? अगेंस्ट द ग्रेविटी जा रहा है ना इधर। अब ब्लड ताकि वापस ना आ जाए इसीलिए ये वॉल्स का क्या काम है? उनको रोकना, to prevent the back flow of the blood, to prevent To prevent the backflow of blood. ठीक है, तो ये तो हो गया वॉल्स का function. Walls are present only in veins, they are only present in veins. ये बात समझ आ गई? कोई भी डाउट है यहाँ पे? चल ले, देख ले। अब, अब जो वेन्स होती हैं उनकी जो वॉल्स होती है वो थिन ट्यूब्स होती हैं, ठीक है, lying just below the skin पाई जाती हैं। It appears as greenish bluish structure, ठीक है, और ये आसानी से दिखती नहीं है अंडर द स्किन। अब it do not possess walls, इनके पास वॉल्स नहीं होती, मगर इनके पास वॉल्स होती हैं which prevent the backflow of the blood, ठीक। इट कैरीज ऑक्सीजनेटेड ब्लड। अब बेटा ऑक्सीजनेटेड ब्लड का क्या मतलब है कि उसमें ऑक्सीजन की मात्रा बहुत ज्यादा है मगर कार्बन डाइऑक्साइड भी है। It is rich in oxygen, ठीक है, that blood is rich in oxygen, okay, but it doesn't meant कि उसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड है ही नहीं, होता है मगर बहुत कम मात्रा में होता है, ठीक। नाउ एक्सेप्ट पल्मोनरी आर्टरी। अब मैम ये pulmonary artery, there is an exception बेटा। अब एक एक्सेप्शन देख लो कि एक्सेप्शन क्या है यहाँ पे, ठीक है। अरे मैम यहाँ पे भी एक्सेप्शन है। यस बेटा एक्सेप्शन है। अब इसमें एक्सेप्शन क्या है वो देख लेते हैं। एक्सेप्शन है all arteries, all arteries carries oxygenated blood except, except pulmonary, pulmonary, except pulmonary artery. बेटा ये जो पल्मोनरी आर्टरी है ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है, तो ये आपको याद रखना है, सारी आर्टरीज ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है सिवाय एक आर्टरी के। जल्दी बताओ, that is your pulmonary artery, ठीक है। Same as it is, all veins carry deoxygenated blood except, except Pulmonary vein, pulmonary vein. बेटा सिर्फ पल्मोनरी वेन है जो ऑक्सीजनेटेड, जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है बेटा, जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है। Pulmonary vein that carries oxygenated blood, oxygenated blood वो कैरी करती है बेटा। ठीक है, यहाँ तक बात समझ आई? तो ये एक एक्सेप्शन है, ठीक है, ये क्या है, एक एक्सेप्शन है। Now it carries, veins carries deoxygenated blood except pulmonary vein. Pulmonary vein क्या करती है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है। Blood flow at high pressure, यहाँ पे बहुत जो ब्लड प्रेशर है बहुत हाई रहता है, ठीक है, मगर वेन्स के पास क्या होता है, ब्लड प्रेशर लो रहता है। क्या होता है उनके पास, ब्लड ब्लड प्रेशर लो होता है। अब पल्स रेट क्या होता है, पल्स क्या होती है, पहली तो the throbbing motion, the throbbing movement, ठीक है। अब ये throbbing movement of blood vessels को हम क्या बोलते हैं, पल्स बोलते हैं। थ्रॉम्बिंग मतलब तुमने कभी भी, तुम एक काम करो, अपनी जो भी वेन है ना उसके पास ऐसा हाथ रखो लगा के, ठीक है, और ना फील करो, तुम्हें एक क्या होगा, एक थ्रॉम्बिंग मोशन सुनाई देगा, धक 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 धक, मतलब your pulse is basically, uh, throbbing, throbbing motion करेगा, ठीक है। तो हम वो क्या करते हैं, गिनते हैं उस पल्स को मिनट के हिसाब से, ठीक है। So now count the number of beats और the pulse in 1 minute. The number of beats per minute is known as your pulse rate. Now जितनी बार भी थ्रॉम्बिंग मूवमेंट है, सपोज करो मैंने 1 मिनट तक गिना and my pulse is 1 2 3 4 5 6, जितनी ज्यादा थ्रॉम्बिंग हो ही जा रही है उतना हम उसे क्या कर रहे हैं, काउंट कर रहे हैं। So what is pulse rate? The number of beats, the number of beats और the pulse in 1 minute is known as your pulse rate. The resting, at the resting phase, मतलब कि जब एक नॉर्मल इंसान अगर बहुत ज़्यादा, अगर तुम ऐसा रनिंग कर कर आए हो तो ऑब्वियसली पल्स रेट हाई होगा, ठीक है। अब अगर आप बिल्कुल रिलैक्स स्टेज पर हो तो उसमें क्या होता है, 72/80 जो बीट्स है वो नॉर्मल होती हैं। क्या होती हैं, नॉर्मल होती हैं। आप भी अपने घर पे ट्राई कर सकते हो। आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको क्या करना है, लेफ्ट साइड में, ठीक है, लेफ्ट साइड पे एक ऐसी आर्ट, हम लोग ना यहाँ पे साइड में एक आर्टरी होती है जिसे हम रेडियल आर्टरी बोलते हैं, ठीक है। अब ये जो रेडियल आर्टरी है, हमने उसमें क्या किया, हमने दो फिंगर्स रखे, इंडेक्स एंड मिडिल फिंगर, और हमने उसे फील करा, ठीक है। और अब आप क्या करोगे, गिनोगे 1 मिनट तक। अगर आपको फील होएगा तो आपको क्या, आपको एक पल्स रेट मिल जाएगा कि आपकी बॉडी, आपकी जो पल्स रेट है वो ये है।
समझ आ गया? कोई दिक्कत, कोई भी परेशानी? आगे बढ़ सकते हैं, आगे बढ़ते हैं। कैपिलरीज क्या हैं? Capillaries carries both oxygenated, both type of blood. अब ये क्या करता है, ये जो कैपिलरीज हैं ये बहुत ज़्यादा ब्रांचेस, अब एक ऑर्गन में मुझे क्या करना है, ब्लड पहुंचाना है, तो एक छोटी छोटी सी स्मॉल स्मॉल ब्रांचेस निकलेंगी, उन्हें हम क्या बोलते हैं, कैपिलरीज बोलते हैं, ठीक है। जो कैपिलरीज, अब जो अब जो कैपिलरीज आर्टरीज से निकल रही हैं, ठीक है, वो बेसिकली आर्ट्रियोल में चली जाएंगी, और जो आर्टरीज वेन से निकल रही हैं, ठीक है, वो किस में जाएंगी, वेन्यूल्स में जाएंगी। तो कैपिलरीज के पास दोनों टाइप का ब्लड होता है, ऑक्सीजनेटेड, डीऑक्सीजनेटेड। समझ आ गया? कोई भी डाउट? अभी क्या करता है, कैपिलरीज का काम क्या है, it basically increase the surface area. ये नेटवर्क्स में बहुत स्मॉल स्मॉल थिन नेटवर्क्स में फैल जाती हैं, सरफेस एरिया को इंक्रीज करती हैं ताकि ब्लड पूरे ऑर्गन को मिल सके, ताकि ब्लड एक पूरे ऑर्गन को मिल सके। These are extremely thin blood vessels that connect the arteries to the veins. ठीक है, आर्टरीज को वेन से कनेक्ट करती हैं। These allow substances to pass from the blood to the body cells and also from the body cells to the blood. मतलब क्या करना है, ये हर एक एक सेल तक जाएंगी, वहां से अगर वेस्ट प्रोडक्ट होगा तो वापस लेकर आएंगी और ऑक्सीजन पहुंचाएंगी, ये उनका काम होता है। The exchange of substances like food, CO2 and O2 etc. between the body and the body cells takes place through capillaries. मतलब आर्टरीज और वेन्स अपनी क्या करते हैं, ब्रांचेस छोड़ देते हैं ऑर्गन के अंदर, पूरे सेल्स के अंदर। कैपिलरीज क्या करती हैं, एक्सचेंजेस करती हैं मटेरियल का, जैसे कि ग्लूकोज हो गया, मतलब फूड हो गया आपका, O2 हो गया, ऑक्सीजन हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, ठीक है। तो ये सब कौन करते हैं, ये सब कैपिलरीज करते हैं बेटा। कौन करते हैं, कैपिलरीज करते हैं। Now oxygenated and deoxygenated blood देख लेते हैं एक बार, ठीक है। The blood that carries oxygen, that is oxygenated blood, that is rich in oxygen, ठीक है। The oxygenated blood comes from the lungs. अब बेटा जो प्यूरिफिकेशन है ब्लड का, ठीक है, अब हम लोग क्या कर रहे हैं, रेस्पिरेटरी सिस्टम का क्या काम है, वी आर इनहेलिंग एयर, और हम लोग उसके अंदर क्या ले रहे हैं, O2 हम लोग इनहेल कर रहे हैं और CO2 हम लोग बाहर छोड़ रहे हैं, है ना। तो अब एक बार साइकिल देख लेंगे कि कैसा होगा। Where the oxygen from the fresh air get mixed in the blood and it's carried out towards the heart. अब ये बताते हैं कैसा हो रहा है ये, ठीक है। तो <clears throat> पहले हम हार्ट देख लेते हैं, फिर हम बताएंगे पाथवे, ठीक है। Heart is a muscular organ, हमें क्या देखना, तुम पढ़ चुके हो। Heart is a muscular organ, एक ये मस्कुलर ऑर्गन है, हैविंग शोइंग द रिदमिक मोशन, ये एक रिदमिक मोशन शो करता है, made up of specialised kind of muscles known as cardiac muscles. Cardiac muscle से बना रहता है। मैमल्स के पास कार्डियक मसल से बना है, कार्डियक मसल से बना है। मैमल्स के पास, इनके पास चार चेम्बर हैं। It is a four chambered heart. अब चार चेम्बर है इसके। अपर टू चेम्बर्स को हम क्या बोलते हैं? आर्ट्रियम बोलते हैं, एट्रियम बोलते हैं या ओरिकल्स बोलते हैं अपर टू चेम्बर्स को। और लोअर टू चेम्बर्स को क्या बोलते हैं? वेंट्रिकल्स बोलते हैं। हम ये पढ़ चुके हैं मैम, है ना? दिख रहा है? अब ये जो बड़ी सी जो आर्टरी है इसको हम क्या बोलते हैं? अयोटा बोलते हैं बेटा। क्या बोलते हैं? अयोटा। तुम्हें यहाँ पे चार चेम्बर नजर आ रहे होंगे, right atrium, right ventricle, left atrium, left ventricle. Right side कौन सा ब्लड फ्लो करता है? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। किस टाइप का ब्लड फ्लो करता है? Deoxygenated blood. Deoxygenated blood flow करता है। क्या फ्लो कर रहा है? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्लो कर रहा है। लेफ्ट साइड में कौन सा ब्लड फ्लो कर रहा है? Oxygenated blood, oxygenated blood flow कर रहा है। यहाँ पे बात समझ आ गई। अपर के जो ऊपर के दो चेम्बर्स हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं? आर्ट्रियम बोलते हैं। लोअर के दो चेम्बर्स को हम क्या बोलते हैं? वेंट्रिकल बोलते हैं। यहाँ पे लेफ्ट और राइट साइड बिल्कुल डिवाइडेड है बाय अ सेप्टम, ठीक है, मतलब यहाँ पे मिक्सिंग ऑफ ब्लड नहीं होता है। तो अब कैसे पूरा फंक्शन करता है वो हम एक बार देख लेते हैं, ठीक है।
Heart is an organ which beats continuously as a pump. ठीक है, ये मोटर की तरह काम करता है, पंप करता रहता है, पंप करता रहता है। Transport blood and transport the blood, carry other substances with it through a network that is known as blood vessels. The heart pumps blood throughout our life without stopping or relaxing. एक बार जब आपका हार्ट स्टार्ट हो जाता है तो वो पंप करता रहता है थ्रू आउट द लाइफ। सिर्फ एक मोमेंट ऐसा आता है जहाँ पे हार्ट स्टॉप होता है, जब आप छींकते हो, जब आप स्नीज करते हो। ठीक है, आपने देखा होगा आपकी आईज भी बंद हो जाती है, ठीक है, एंड फॉर मिली सेकेंड्स के लिए आपका हार्ट स्टॉप होता है। इसलिए कहते हैं कभी छींक को रोकना नहीं चाहिए। ठीक है, जो लोग भी छींक रोक लेते हैं अपनी, मत रोका करो। ठीक है, आगे बढ़ते हैं कि what is the pathway. Pathway देख लेते हैं कि क्या है, लोकेशन देख लेते हैं पहले हार्ट की। ठीक है, heart is placed centrally, centrally placed in the chest cavity and it is tilted towards the left side. ठीक है, heart is tilted towards the left side and it is between the two lungs above the diaphragm. ठीक है, यहाँ पे दो लंग्स हैं और नीचे क्या है, डायफ्राम है। The heart is made up of specialized muscle known as cardiac muscles that do not fatigue and do not have a solid muscle. ठीक है, it is have a rhythmic motion show करता है, स्पेशलाइज्ड मसल से बनता है जिन्हें हम कार्डियक मसल बोलते हैं। ठीक है, पाथवे देख लेते हैं अब एक बार, देखो कैसे होता है, समझना। ये बॉडी पार्ट्स हैं, बॉडी पार्ट से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड गया, कौन लेके जाएगा भैया, वेन्स ही लेके जाएगी, है ना। उन वेन का नाम क्या है, वेना कैवा। क्या नाम है उन वेन का, वेना कैवा। ठीक है, वेना कैवा कहाँ लेके गई, राइट साइड में ही लेके जाएँगी, क्योंकि राइट साइड में क्या है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, तो राइट एट्रियम में लेके गई सीधा। ठीक है, राइट एट्रियम से ब्लड कहाँ गया, राइट वेंट्रिकल में गया, राइट वेंट्रिकल में गया। अब जैसे ही राइट वेंट्रिकल में गया तो अब मैंने तुमको एक एक्सेप्शन बताया था कि पल्मोनरी आर्टरी, पल्मोनरी जहाँ यूज हो रहा है मतलब वहाँ पे लंग्स यूज हो रहे हैं। क्या यूज हो रहे हैं वहाँ पे, लंग्स यूज हो रहे हैं बेटा, है ना। तो भाई यहाँ पे कौन सी आर्टरी या वेन आएगी, यहाँ पे आएगी पल्मोनरी आर्टरी। तो पल्मोनरी आर्टरी का क्या काम होता है, राइट वेंट्रिकल से ब्लड को लेना और लंग्स तक पहुंचाना। तो अब यहाँ पे कौन आएँगी, पल्मोनरी आर्टरी, पल्मोनरी आर्टरी ना। पल्मोनरी आर्टरी का क्या काम है, पल्मोनरी आर्टरी। अभी जो पल्मोनरी आर्टरी है वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेके जाएंगी कहाँ पे बेटा? लंग्स में लेके जाएंगी। कहाँ लेके जाएंगी? लंग्स में लेके जाएंगी। अब लंग्स में क्या होगा? एक्सचेंजेस ऑफ गैसेस होगा। मतलब अब लंग्स में क्या है, हम लोगों ने क्या किया, एयर को इनहेल किया है ना, और एक्सचेंजेस ऑफ गैसेस में क्या हुआ, पल्मोनरी आर्टरी लेके गई लंग्स पे। लंग्स में क्या हुआ, ये जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड था इसमें ऑक्सीजन क्या होगा, डिफ्यूज होगा, ठीक है। अब जैसे ही, और यहाँ पे जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, मतलब यहाँ पे जो कार्बन डाइऑक्साइड है, जब हम एक्सहेल करेंगे तो CO2 कहाँ चली जाएगी, थ्रू नोज बाहर चली जाएगी बॉडी के, ठीक है। तो CO2 तो बाहर आ गई और जो O2 आई है वो अंदर आ गई लंग्स के, ठीक है। अब जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है, अब ऑक्सीजनेटेड ब्लड कौन कैरी करेगा यहाँ पे, पल्मोनरी वेन कैरी करेगी बेटा। कौन कैरी करेगी? पल्मोनरी वेन कैरी करेगी। अब जब ये pulmonary vein oxygenated blood carry करेंगी तो अब ये कौन सी साइड जाएंगी हार्ट के? लेफ्ट साइड जाएंगी, ठीक है। तो पल्मोनरी वेन कहाँ जाएंगी? लेफ्ट एट्रियम में। फिर कहाँ जाएगा ब्लड? लेफ्ट वेंट्रिकल पे। और लेफ्ट वेंट्रिकल से कहाँ जाएगा? अब मैंने क्या बताया था, लार्जेस्ट आर्टरी कौन सी है जो पूरी बॉडी पे, पूरी rest of the body parts पे ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेके जाता है? आयोटा। आयोटा के थ्रू कहाँ चला जाएगा? बॉडी पार्ट्स के पास चला जाएगा। ये बात समझ आ गई यहाँ पे? कोई भी डाउट है यहाँ पे? ये पूरा चार्ट समझ आ गया? जल्दी से बता दो, ठीक है। पल्मोनरी आर्टरी और पल्मोनरी वेन, इनका जो कॉन्सेप्ट है वो समझ आ गया। पल्मोनरी आर्टरी क्या, कहाँ से ब्लड कैरी करती है? From the right ventricle to the lungs. और पल्मोनरी वेन क्या करती है? Basically from lungs to left atrium, left side of the heart पे क्या करती है? कैरी करती है ऑक्सीजनेटेड ब्लड। यहां तक बात क्लियर हो गई। अब ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड समझ आ गया पक्का से? आगे बढ़ सकते हैं अपन? ओके, आगे बढ़ सकते हैं तो आगे बढ़ते हैं। साइज क्या होता है हार्ट का? ठीक है, आपका जो लेफ्ट हैंड की जो फीस्ट है अप्रोक्सीमेटली हार्ट का साइज उतना ही है। मेरा हाथ का हार्ट का साइज थोड़ा छोटा है, ठीक है, कोई बात नहीं। The size of our heart is roughly equal to our left closed and is enclosed a protective layer. Basically left closed fist जो है वो आपका क्या बनाता है?
हार्ट का साइज बताता है। और जो आउटर मोस्ट लेयर है उसे हम क्या बोलते हैं? पेरिकार्डियम बोलते हैं, that is a protective layer, ठीक है। Pericardium and also the heart is hollow inside. Heart क्या है? Hollow, obviously it is a hollow structure, क्योंकि ब्लड उसमें क्या कर रहा है? जा रहा है, है ना। आगे देखते हैं स्टेथोस्कोप क्या है, जो मैं, हम जैसे डॉक्टर बहुत यूज करते हैं, ठीक है। हार्ट बीट को heard, basically it is an instrument by which heart beat can be heard, right. So the heartbeat can be heard by an instrument known as stethoscope. It is used by doctor to amplify the sound of the heart. कोई इरेगुलरिटी तो नहीं है हार्ट बीट में, सही है, कितने, कितने टाइम पे वो, मतलब हम लोग क्या करते हैं, पूरा मूवमेंट देखते हैं लब डब का, ठीक है। एक बार देख लेते हैं, ठीक है। तीन हिस्सों में बटा हुआ है हमारा स्टेथोस्कोप। अ चेक पीस जिसे हम डायफ्राम भी बोलते हैं, ठीक है, और टू ईयर पीसेस और a tube that joining the pairs, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, एक्सक्रीशन देखते हैं कि एक्सक्रीशन क्या है। मैंने आपको बताया कि बॉडी में बहुत सारे हार्मफुल प्रोडक्ट्स बनाते हैं, बाय प्रोडक्ट्स बनाते हैं सेल, जिसे हम मेटाबॉलिक वेस्ट कहते हैं। क्या बोलते हैं? मेटाबॉलिक वेस्ट कहते हैं। अब इस मेटाबॉलिक वेस्ट को भी बॉडी से बाहर निकालना होगा। क्यों? Because that cause harmful, that cause basically harmful to the body, है ना। तो इसे हमें बाहर निकालना होगा क्योंकि ये टॉक्सिक है। तो the these waste material are toxic and poisonous and causes harm to the body. क्या कर रही है? हार्म पहुंचा रहे हैं बॉडी को। These poisonous substances if get mixed with blood become fatal and causes death of an organism. अगर ये हमारी बॉडी में नहीं निकले तो क्या होगा? टॉक्सिसिटी कर देंगे and it basically eventually causes death of an organism. Therefore there is a waste material must be removed from the body that person can stay healthy. इसलिए टाइम टू टाइम क्या करना चाहिए, उस वेस्ट मटेरियल को निकालना चाहिए ताकि एक बॉडी अच्छी रहे। इसलिए इसके लिए सिस्टम है जिसे हम एक्सक्रीटरी सिस्टम कहते हैं। क्या बोलते हैं? एक्सक्रीटरी सिस्टम बोलते हैं। These waste material produced by various function of the body. हमारे बॉडी पार्ट्स बहुत सारे सेल्स हैं, ट्रिलियंस ऑफ सेल्स हैं, जब वो काम करते हैं तो उनके बाय प्रोडक्ट में ये हार्मफुल केमिकल्स बनते हैं जिन्हें हम सी ओ टू बोलते हैं, यूरिया बोलते हैं, sweat and etcetera. These are the waste material which cannot be accepted by the body. So these waste materials are removed from the body, different organs of the body like lungs, kidney and sweat glands. Basically क्या बोल रहा है वो? These waste material are removed from the body, different organ from the body. Different organs of the body like lungs, kidney and sweat gland, मतलब अलग-अलग तरीके के अलग-अलग ऑर्गन्स हम लोग यूज करते हैं, ठीक है। लंग्स हम यूज करते हैं CO2 निकालने के लिए, किडनी यूज करते हैं हम लोग यूरिया, यूरिक एसिड निकालने के लिए, स्वेट ग्लैंड जो हमें पसीना आता है, ठीक है, that is sweat is release through sweat glands, ठीक है। तो वेरियस मटेरियल निकालने के लिए हम लोग वेरियस ऑर्गन यूज करते हैं। क्या करते हैं? ऑर्गन यूज करते हैं। These parts or the organs of the body that are involved in the process of excretion are called as excretory system. और कौन-कौन से, कौन-कौन से, कौन-कौन से पार्ट है? That is a pair of kidney, a pair of kidney, then ureter, ureter, urethra, और यूरेटर के ऊपर यूरिनरी ब्लैडर, यूरिनरी ब्लैडर। ये हमारा क्या है, एक्सक्रीटरी सिस्टम के पार्ट्स हैं। देखो, a pair of kidney, ureter, urinary bladder और यूरेथ्रा, ठीक है। अब देखो, ये जो पेयर ऑफ किडनी है वो बीन शेप्ड की होती है। कैसी होती है बेटा? बीन शेप्ड की होती है, बीन शेप्ड की होती है। इनके अंदर स्ट्रक्चरल फंक्शनल यूनिट है जिन्हें हम नेफ्रॉन बोलते हैं बेटा। क्या बोलते हैं? नेफ्रॉन। नेफ्रॉन क्या है? सेल्स है किडनी के, ठीक है, cells of kidney, cells of kidney, ठीक। यूरेटर क्या करता है? They are the tube like structures that connects the kidney to the urinary bladder. Urinary bladder क्या है? It is a, it is a storage, it is a storage organ, ठीक है। It is made up of transitional epithelium से बना है ये, और ये क्या कैरी करता है? ये यूरिन को स्टोर करता है। It store urine up to, इसका कैपेसिटी क्या है? 700 to 800 ml, 700 to 800 ml of urine ये स्टोर कर सकता है। कितना? 700 to 800 ml urine को ये स्टोर कर सकता है। And urethra that is an out opening, ठीक है। अब एक बार देख लेते हैं। Urea is the major waste product released in our body, जो कि इसे बाहर निकालना बहुत इंपॉर्टेंट होता है।
It is produced as waste product. ये एज अ वेस्ट प्रोडक्ट की तरह प्रोड्यूस होता है बॉडी में of the decomposition of unused food protein in the liver. मतलब कि यूरिया कैसे बनता है? अनयूज्ड प्रोटीन से बनता है, मतलब ठीक है, there will be an unused food proteins in the liver that need to be that need to be removed from the body. ठीक है, it is poisonous substances which must be removed from the body. Urea from blood is removed by kidney. ठीक है, ब्लड से जो अब ये होता है ना, मैंने बोला प्योर ब्लड इम्प्योर ब्लड, तो जो ब्लड में मेटाबॉलिक वेस्ट होता है उसे हम इम्प्योर ब्लड बोलते हैं, और जिस ब्लड में मेटाबॉलिक वेस्ट नहीं है, मतलब यूरिया नहीं है, उसे हम प्योर ब्लड बोलते हैं। ठीक है, तो ये कौन करता है? ये किडनी करता है। Therefore the kidney is the main excretory organ of our body. The urea and other unwanted salt which dissolve in water forms a yellow liquid waste known as urine. Known as urine बनाता है। अप्रॉक्सीमेटली जो यूरिन है, जो कंसंट्रेटेड अनवांटेड पार्ट है, ठीक है, it consist of twenty two point five percent of urea, two point five percent of other waste salts और ninety five percent of water, that is excessive water. An adult human being can normally pass 1 to 1.8 liter of urine per day. एक से वन पॉइंट एट, एक से वन पॉइंट एट लीटर तक यूरिन क्या कर सकते हैं, पास कर सकते हैं। The excretory system collects the urine and removed it, and removed it. ठीक है, the excretory system of human beings consist of two kidneys, two ureters, urinary bladder and urethra. That is an opening from which urine will pass. समझ आ गया ये चीज कैसे हुई, एक्सक्रीशन समझ आ गया। एक बार transportation देख ले कि भाई transportation plants में कैसे होता है। मैंने तुमको शुरू में भी बताया था, they are the complex permanent tissues also. Now why transportation is important in plant? भैया इनको भी तो खाना पहुंचाना है ना अपने हर एक पार्ट में। यहाँ तो ब्लड वेसल नहीं है ना, यहाँ पे आईफोन है, है क्या आईफोन इनके पास? है क्या भैया? नहीं है। Plants take up water and dissolved mineral from the soil through their roots, ठीक, and transported to their leaves. Now roots के बाद क्या होता है, उनके पास एक कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू है जिसका नाम क्या है, जाइलम। क्या है? Xylem. The leaves use this water and minerals for synthesis of food by the process of photosynthesis. Photosynthesis क्या है? It is a photochemical process, मतलब ये एक टाइप का प्रोसेस है, आप बचपन से पढ़ते आए हो, that from which plants can make their own food. Plants अपना खाना खुद बना सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
अब अगर मैं बात करूं transportation ऑफ फूड की, ठीक है, तो फूड कैसे ट्रांसपोर्ट हो रहा है? There is an another important complex permanent tissue that is phloem. ठीक है, so the food which is produced by the green plants, leaves में हुआ खाना बना, in transported back to all the part of the plant body. Therefore, it is needed that the plant also need a transport system for carrying water, mineral, food. ठीक है, अब फूड कैसे ट्रांसफर हो रहा है? By the action of phloem. The food manufactured in the leaf is transported to the different part of the plant. The transportation of the food from the leaves to all the part of the plant is done by the phloem. किससे होता है ये? इसे हम इस टिश्यू को क्या बोलते हैं? फ्लोएम बोलते हैं। And the process of transportation of food from the leaf to the all the part of the plant is known as translocation. क्या बोलते हैं हम इसे? ट्रांसलोकेशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ट्रांसलोकेशन बोलते हैं। ठीक है, अब अगर मैं बात करूं transportation ऑफ वाटर कैसे हो रहा है बेटा, ऑब्वियसली रूट्स, जैसे ही रूट हेयर्स क्या करते हैं, अपनी तरफ पानी को by the process of diffusion ले लेते हैं। डिफ्यूजन का मतलब, ऑस्मोसिस का मतलब क्या हो गया बेटा? When the water move from higher concentration to lower concentration. Root hairs ने क्या कर लिया, अपनी रूट हेयर्स से रूट्स तक वाटर पहुंचा दिया। फिर इनके पास क्या होता है, जाइलम होता है। जाइलम क्या है? यूनिडायरेक्शनल, सिर्फ एक ही पोर्शन में, एक ही डायरेक्शन में मूव करता है। तो जाइलम इज अ यूनिडायरेक्शनल। क्या है ये? यूनिडायरेक्शनल है बेटा। ठीक है, ये एक यूनिडायरेक्शनल है। कौन? जाइलम। ठीक है, और ये कहाँ मूव कर रहा है? फ्रॉम रूट्स टू और to leaves, roots to roots to stem to leaf. ठीक है, तो ये तो हो गया सिस्टम किसका? जाइलम का। ठीक, और तो और एक और प्रोसेस होता है जिसको हम क्या बोलते हैं? ट्रांसपिरेशन बोलते हैं। Loss of excessive water, loss of excessive water from stomata, it's called It's called transpiration बेटा। क्या बोलते हैं हम इसे? ट्रांसपिरेशन बोलते हैं। अब ये जो स्टोमेटा है वो क्या है? टाइनी पोर लाइक स्ट्रक्चर्स हैं, tiny pores present on the leaves, है ना, हम पढ़ चुके हैं। और क्या काम होता है, फंक्शन क्या होता है? एक्सचेंजेस ऑफ गैसेस का, एक्सचेंजेस ऑफ गैसेस का। और कैसे दिखता है ये स्टोमेटा? गार्ड सेल से कवर्ड होता है और बीच में क्या होता है? स्टोमेटल पोर होता है। इसी टाइप के में मैंने आपको मैग्नीफाइड स्ट्रक्चर बताया है, ठीक है, समझ आ गया। Now the process of evaporation of water through the stomata present on the surface of the leaf is known as transpiration. वही मैंने आपको बोला, what is transpiration? It is a loss of excessive water, loss of excessive water from the stomata is known as your transpiration. तो ये तो हो गया वेज, वेरियस वेज हो गए कि कैसे खाना और पानी ट्रांसपोर्ट हो रहा है plants में। समझ आ गया, through the action of xylem and your phloem. कोई भी डाउट है यहाँ पे? चलें टाटा बाय बाय करें फिर। और कोई डाउट हो तो डाउट सेशन में पूछना, I will clear your doubts. Till next में मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के लिए, तब तक के लिए बाय बाय, सायोनारा, बाय बाय। मैं जा रहा हूँ अपने एनीवेयर डोर में, बाय बाय।